तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई की ई मुद्रा लोन से आप जो है बिजनेस लोन के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे इसमें आपको क्या डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रिक्वायर होता है, कितना आपको लोन अमाउंट यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है और क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको यहाँ से ई मुद्रा लोन मिलता है। पूरी इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो एसबीआई जो है दस लाख रुपए तक का आपको बिजनेस लोन प्रोवाइड कर रहा है पीएम मुद्रा योजना के तहत। इसमें आपको जो है पांच सालों के लिए मैक्सिमम लोन मिलता है इस स्कीम से और ये स्कीम जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जो है लॉन्च करी गई है। जो भी छोटे मोटे अपना बिजनेस वगैरह करते हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा हो गया, ट्रेडिंग से जुड़ा हो गया या सर्विस सेक्टर से जुड़ा कोई भी आप बिजनेस करना चाहते हो, आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस है या आप कोई न्यू बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, तो उसके लिए जो है एसबीआई ऑफर कर रही है आपको। एसबीआई जो है इंस्टेंट आपको पचास हजार रुपए का जो है यहाँ पे ई मुद्रा लोन प्रोवाइड कर रहा है और वैसे जो है यहाँ पे एक लाख रुपए तक का आपको लोन मिल जाता है। अब यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो इन्होंने डायरेक्ट बताया तो नहीं हुआ है कि क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर करा जा रहा है। तो अब इन्होंने बता दिया है कि एमसीएलआर से जो है कनेक्टेड होगा। अगर हम यहाँ पे एमसीएलआर देखें, अगर आप मान लीजिए एक साल के लिए लेना चाहते हो तो 8.65 लगेगा, दो साल के लिए लेना चाहते हो तो 8.75 लगेगा और थ्री ईयर के लिए लेना चाहते हो तो 8.85% जो है एमसीएलआर आपका लगता है। वो टेन्योर पे डिपेंड करता है जितने साल के लिए भी आप मुद्रा लोन लेते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको 10 लाख रुपए तक का लोन मिलता है। पीएम मुद्रा योजना है, इसके साथ आपको 10 लाख रुपए तक का बिजनेस लोन प्रोवाइड किया जाता है। अब एसबीआई बैंक जो है आपको एक लाख रुपए तक का जो है लोन आपको प्रोवाइड करता है। वैसे आपको 10 लाख तक का मिलता है, लेकिन एसबीआई जो है आपको एक लाख का प्रोवाइड कर रहा है। तीन से पांच सालों के लिए आप ले सकते हो। प्रोसेसिंग फीस जो लगती है, अब प्रोसेसिंग फीस अलग अलग होगी, अभी हम यहाँ पे डिटेल में आपको बताएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो यह मुद्रा योजना चलती है उसमें तीन टाइप के लोन चलते हैं। सबसे पहले है शिशु लोन। शिशु लोन में आप जो है मैक्सिमम पचास हजार रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो। किशोर में पचास हजार से पांच लाख तक का लोन ले सकते हो और तरुण में पांच लाख से दस लाख के बीच का लोन अमाउंट आप ले सकते हो पीएम मुद्रा योजना के तहत। एसबीआई जो ई मुद्रा लोन ऑफर कर रहा है वो एक लाख रुपए तक करता है फॉर फाइव ईयर्स। अब इंस्टेंटली जो है यहाँ पे आपको पचास हजार तक का लोन मिल जाता है। अब वो डिपेंड करेगा आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे कि आप जो है कैसा बिजनेस वगैरह करते हो, उसके हिसाब से जो है लोन अमाउंट आपको मिलता है। प्रोसेसिंग फीस देखिए लगती है, अगर आप शिशु और किशोर स्कीम के थ्रू लेते हो तो आपकी कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लगती है। लेकिन अगर आप तरुण लोन, मतलब अगर आप पांच लाख से दस लाख के बीच का लोन अमाउंट लेना चाहते हो तो आपको पॉइंट फाइव जीरो परसेंट की प्रोसेसिंग फीस लगती है। वहीं एसबीआई की मुद्रा योजना में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रिक्वायर होता है, तो यहाँ पे जैसे कि बताया कि कोई भी अगर आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको आपको बढ़ाना है, एक्सपेंड करना है, आपका कोई न्यू बिजनेस है उसको आपको स्टैब्लिश करना है, तो और बिजनेस आपका होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग और सर्विस सेक्टर से जुड़ा, तो वो लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पचास हजार तक का लोन में कोई भी मार्जिन नहीं रहता, मतलब पचास हजार का लोन अगर आप लेते हो पूरा पचास हजार लोन आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आप पचास हजार से दस लाख के बीच का लोन लेते हो तो जो है आपको मार्जिन दस परसेंट का देना पड़ेगा। मतलब उस जैसे कि आपका बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, एक लाख रुपए उसके लिए लेना चाहते हो तो एक लाख का जो है नाइन्टी परसेंट का लोन आपको बैंक प्रोवाइड करेगा, दस परसेंट का जो है मार्जिन रखा जाता है।
कोलेट्रल वगैरह की तो कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है कि यहाँ पे आपको कोई भी सिक्योरिटी वगैरह रखने की जरूरत नहीं है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो एप्लीकेंट जो अप्लाई कर रहा है वो माइक्रो एंटरप्रेन्योर होना चाहिए और उसका सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट होना चाहिए मिनिमम सिक्स मंथ है एसबीआई बैंक में, तभी वो एसबीआई की ई मुद्रा लोन से जो है लोन लेने के लिए एलिजिबल माना जाएगा। बात करेंगे डॉक्यूमेंटेशन की, तो देखिए आपके पास current account, saving account number होना चाहिए और ब्रांच डिटेल जिस भी ब्रांच में आपका अकाउंट है। प्रूफ, बिजनेस प्रूफ आपका होना चाहिए कि आप कौन सा बिजनेस करते हो, बिजनेस कब स्टार्ट किया था, वो सब इन्फॉर्मेशन आपको देनी पड़ेगी। आपके पास आधार नंबर होना चाहिए और आधार नंबर आपका जो बैंक अकाउंट है उससे भी लिंक होना चाहिए। अब यहाँ पे कास्ट वगैरह कम्युनिटी डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी कि आप जनरल हो, एससी हो, एससी हो, ओबीसी, माइनॉरिटी हो। कुछ अदर डॉक्यूमेंट हो गए जैसे कि जीएसटीएन नंबर हो गया, उद्योग आधार हो गया, ये आपको डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे। इसके अलावा आपको proof of shop and establishment हो गया या कोई भी अदर बिजनेस रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट हो गया, वो आपको यहाँ पे देना पड़ता है अगर आपके पास है तो। तो ये कुछ मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन लगते हैं एसबीआई से ई मुद्रा लोन लेने के लिए। अब ई मुद्रा लोन के लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे देखिए आपको इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर, इसके बाद अपना कैप्चा, इसके बाद जो भी आपका सेविंग अकाउंट नंबर है, करंट अकाउंट नंबर है वो डाल के, और यहाँ पे जो लोन अमाउंट हमने बताया कि एक हज़ार रुपये से स्टार्टिंग होती है, मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का आपको लोन मिलता है। अब इसके ऊपर का अगर आप लोन अमाउंट चाहिए, अब इसके ऊपर का लोन अगर आप जो है पीएम मुद्रा योजना के तहत लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो इसके लिए हमने एक और वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने बताया जन सामर्थ गवर्नमेंट पोर्टल जो है उससे आप जो है मुद्रा लोन के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो या कोई भी बिजनेस लोन के लिए आप वहां से कैसे अप्लाई कर सकते हो। और वहां से हमने पूरी इंफॉर्मेशन दी, अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताया। वो तो अलग प्रोसेस रहता है, लेकिन एसबीआई बैंक आपको ई मुद्रा लोन प्रोवाइड कर रही है एक लाख रुपए तक का। इसमें आपको इंस्टेंट जो है लोन प्रोवाइड किया जाता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपको मिनिमम देखने को मिलेगा, लगभग नौ से दस परसेंट के अराउंड ही जो है आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। इस फॉर्म का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप भी जाके यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो I hope video हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।